नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna और मैं हूं कृष्णानंद सिंह। पिछले दिन शिक्षक नियोजन से संबंधित जो काउंसलिंग की प्रक्रिया थी वह प्रारंभ हुई और नगर निकाय में वर्ग छः से आठ के लिए दिनांक जो पाँच सात दो हज़ार इक्कीस था उसमें काउंसलिंग की प्रक्रिया भी संपन्न हो चुकी। तो जिन अभ्यर्थियों का काउंसलिंग की प्रक्रिया संपन्न हुई उन्हें मेरी ओर से और इस चैनल Education portal krishna की ओर से हार्दिक बधाई और अभिनंदन है, क्योंकि आप एक सुयोग्य और सभ्य शिक्षक बनने जा रहे हैं। तो अब बात करते हैं कि जो पिछले दिन शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया संपन्न हुई उसमें सीट खाली रहा, तो सीट खाली क्यों रहा, उसका क्या वजह हो सकता है, इसी पे हम लोग विशेष रूप से विश्लेषण करने वाले हैं। सभी 38 जिला का चयनित अभ्यर्थियों की सूची से स्पष्ट हुआ कि बहुत जगह सीट खाली रहा और इसकी सूची आप यहाँ पे स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। और इसके साथ-साथ एक बात की और भी जानकारी आपको दे दूं कि आज अर्थात 6/7/2021 को वन टू फाइव के लिए नगर निकाय में आज काउंसलिंग की प्रक्रिया प्रारंभ होगी और अड़सठ नगर निकाय के सात सौ छियासठ पदों के लिए आज काउंसलिंग होगी, जिसका पुनः यहाँ पे लिस्ट आप देख सकते हैं। तो अब जो आज का इस वीडियो का जो विशेष मुद्दा था उस पे फोकस करते हैं। अड़तीस जिला में कुल आठ ऐसे हैं जहाँ पे नगर निकाय नहीं है, तो वह जिला है भागलपुर, भोजपुर, दरभंगा, उसके बाद गोपालगंज, जहानाबाद, लखीसराय, मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर है। तो यहाँ पे सीट तो था ही नहीं, इसलिए यहाँ पे यहाँ की चर्चा हम लोग नहीं करेंगे। और उन ज़िले में अररिया, बक्सर, गया, मधुबनी और सारण, यह जो पांच जिला हुआ, यहाँ पे सीट फुलफिल हो चुका अभ्यर्थियों द्वारा काउंसलिंग की प्रक्रिया में। लेकिन जो शेष जिला बचा, कुल अड़तीस जिला के इकहत्तर नगर निकाय में कुल तीन सौ नब्बे पदों के लिए दो सौ अंठावन अभ्यर्थियों का चयन हुआ और एक सौ बत्तीस सीट अभी भी खाली रह चुका। तो यह सीट क्यों खाली रहा, इसका क्या कारण हो सकता है, इसका वजह क्या हो सकता है, तो इसी विशेष रूप से हम लोग इसका विश्लेषण करने वाले हैं। और हाँ, इस विश्लेषण में यह जो मेरा विश्लेषण होगा, उस विश्लेषण के बावजूद भी यदि आपकी कोई अलग सोच है, वह सीट नहीं फुल हुआ इस वजह से, और उसमें यदि आपका कोई दूसरा व्यू है तो प्लीज़ कमेंट के द्वारा इसकी जानकारी हमें देंगे, क्योंकि आपका जो कमेंट होगा इस माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से औरों तक जाएगा और उसको जानकारी मिलेगी कि आपका क्या व्यू था, जो कि वह 132 सीट फुलफिल नहीं हुआ, खाली ही रह गया। तो यहाँ पर दो बातों को मैं रखूँगा। पहली बात तो यह है, यहाँ पे बोर्ड पे देख सकते हैं कि 6to8 के लिए जो सब्जेक्ट होता है, अर्थात जो ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट होता है, उसी के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी की जाती है। तो हम स्टार्ट अन्य को छोड़ के चलते हैं, सामाजिक विज्ञान से ही चर्चा करते हैं, संक्षेप में ही हम लोग चर्चा कर लेंगे। तो सामाजिक विज्ञान में अर्थात सोशल साइंस में अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होती है और इसमें इस वजह से सीट की संख्या घट सकती है। तो यह तो निश्चित रूप से सामाजिक विज्ञान का सीट फुलफिल हो ही गया होगा। अब आते हैं विज्ञान में, तो विज्ञान में भी अभ्यर्थियों की संख्या सामाजिक विज्ञान के अपेक्षाकृत कम होती है, लेकिन इसमें भी वैसे उतने अभ्यर्थी हो जाते हैं जो कि सीट है उसको भी फुलफिल कर देता है। अब हिंदी की बात भी कर लीजिए तो हिंदी में भी अभ्यर्थियों की संख्या हो चुकी है, अंग्रेजी में भी अच्छे खासे अभ्यर्थी हो चुके हैं। तो लगभग सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, हिंदी और अंग्रेजी, इसका जो सीट होता है वह फुलफिल प्रायः हो ही जाता है। अब यहाँ पे देखिए बंगला है, उसके बाद संस्कृत है और उर्दू है। तो जहाँ सीट फुल नहीं हुआ तो इसका स्पष्ट कारण यह हो सकता है कि बंगला में यदि जो सीट है उसमें कैंडिडेट्स पास होने वाले कम रहते हैं, तो इसका भी कारण हो सकता है कि वह सीट उसका खाली रह गया। उसके बाद संस्कृत लेते हैं, तो संस्कृत में जो अभ्यर्थी है अर्थात ग्रेजुएशन का जो उसका सब्जेक्ट होता है वह भी कम रखते हैं, तो इसमें भी अभ्यर्थियों की संख्या कम होती है, तो इसका भी सीट खाली हो सकता है। उसके बाद उर्दू में, तो उर्दू को तीसरा नंबर में इस वजह से इसको पहला नंबर में लेंगे, इसको दूसरा में और इसको तीसरा में। तो ज़्यादा से ज़्यादा बंगला में ही सीट खाली रहने की संभावनाएं होती है, उसके बाद संस्कृत में और उर्दू में इस दोनों के बनिस्बत कम रहने की संभावनाएं होती है, क्योंकि उर्दू भी बिहार में पढ़ने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो इसमें कम आशाएं रख सकते हैं कि इसमें सीट खाली रहे। लेकिन सीट इस जो तीनों सब्जेक्ट है बंगला, संस्कृत और उर्दू, इसमें ज़्यादा संभावनाएं बनती है कि इसका सीट वैकेंट रह जाता है। तो यह तो पहला कारण हुआ जो कि सब्जेक्ट वाइज यानी कि जो उसका विषयवार है उसको हम लोग देखें, यह तो पहला काउज हो सकता है।
अब उसके बाद दूसरे कारण पे चर्चा करते हैं। अब जहाँ पे सीट खाली है, जहाँ पे अभ्य जो पोस्ट है जिस नगर निकाय में, वहाँ पे सीट ज़्यादा है और सीट खाली है, उस स्थान पे काउंसलिंग के लिए अभ्यर्थी नहीं पहुँच पाया। और वैसे जगह पे वह अभ्यर्थी पहुँच पाया जहाँ पे सीट की संख्या कम है और ज़्यादा तादाद में वहाँ पे संख्या में अभ्यर्थी पहुँचा। तो जिसका हाई मेधा होगा उसका हुआ, उसके अलावा जो अभ्यर्थी बच गया उसको वहाँ पे निराशा मिलेगी। कारण आप समझ ही रहे हैं कि यह जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है तो इसे भगवान भरोसे भी कह सकते हैं कि जिसका किस्मत अच्छा है तो वह जल्द से जल्द उसका चयन हो जाएगा, और जिसका किस्मत अर्थात लक खराब है तो वह वैसे जगह पे पहुँच जा रहा है जहाँ पे उससे हाई मेधा अंक का अभ्यर्थी है। तो दूसरा कारण यह भी हो सकता है। तो स्पष्ट कारण हो चुका है। तो इसका दो कारण हम अपने स्तर से और जो लोगों का स्तर था उनकी सोच के अनुसार उनका जब राय लिए तो यही उन लोगों का राय हुआ कि या तो वह सब्जेक्ट फुलफिल नहीं हो पाया अभ्यर्थियों द्वारा, या तो फिर वह उसी तरह से जो उसका होने वाला स्पोर्ट था, काउंसलिंग स्पोर्ट उचित स्पोर्ट था, वहाँ पे नहीं पहुँच पाया, और यदि पहुँचा तो वहाँ लोगों की जनसंख्या ज़्यादा थी उस सब्जेक्ट में, जो कि वह निराशा उसे मिली। आशा करता हूँ कि आप के द्वारा शुरू में जो कमेंट करने की बात कही गई थी, तो आपके कमेंट का मैं प्रतीक्षा करूँगा, आप ज़रूर कमेंट करेंगे। Thanks for watching, good bye.